चार धाम यात्रा हिली काटर से एक स्वर्गी अनभो की कहानी दोस्तों इस यात्रा के जरिए आप देव भूम की अंग देखी खुसूरती और वहां की पवर्जा को आप अनभो कर सकते हैं शाथ ही इस यात्रा में कितना होगा आपका खर्च चार धहम यात्रा का ये टूर 5 दिन 6 दिनों का होता है तो इसके लिए दोस्तों आपको देहरादून के एरपोर्ट या हरदवार के रेलियस्टेशन पर आपको पहुचना होता है तो हम इस वीडियो में आपको चार धाम क्यात्रा बाई हेलीकाप्टर से बताने वाले हैं तो सबसे पहले जो ड्राइवर होते हैं वो आपको एरफोर से या रिजुवेटेशन से पिकप करेंगे और आपको यह जाएंगे होटल पर यह होटल देहरादूरूम में ही होंगी औ यात्रा के सम्मन में पूरी जानकारी देते हैं तो इस तरह से आपको अगले दिन ये पूरी यात्रा चार धाम की शुरूर हो जाती है जिसमें आप पहले दिन हिलीकाप्टर से बहरादूर्ण पे खरसाली गाउं तक आप यह मुत्वी धाम के दर्सर के लिए जाते हैं दो लिए मुत्री मंदिर की दूरी है वो पहां से शृतिल मुत्र परकी है उसको यह पाल्की से कवर कराते हैं जो इनके पैकेज में ही सामिन रहता है जुमना मया शूर्दू की पुत्री और संदयों और यम्राच की बहन है वा दर्सर करने के बाद आपको खर साली गाउं में ह जाती है और अगले ही दिन आपको लेकर जाएंगे खरसावी गाओं से गंगोत्री धाम के दर्संग के लिए तो हरसिल गाओं तक हेली काप्टर के द्वारा ये लोग यात्रा कराते हैं और हरसिल से 20 किलोमेटर के दूरी जो तै करते हैं वो गारी से करते हैं तो जहां पर आपको भागीरत तो पॉस्थल की दर्संग कराया जाते हैं जहां पर आप पित जरपड़ जैसी पूजाओं में भी भाग ले सकते हैं ऐसा माना जाता है कि गंगुत्री धाम में पित जरपड़ करने से आपको आसिरवाद आपकी पित्र देते हैं मानता यह है कि रजा पूरजो के लिए यहां पर दरपड़ करते हैं तो हमें भी अपने पूरजो के द्वारा हमें आसिरवाद प्राप्त होता है करने के बाद आपको यह लोग लोकल साइट तीम दिखाने के लिए हरसिल ले जाते हैं और आपको नाइट इस्टे हरसिल में ही कराते हैं तो यहा एपल की जो पेड़ हैं उनका आनंद ले सकते हैं उनको देख सकते हैं इसके बाद अगले दिन आपको ले जाएंगे केदारनाथ के दरसंग के लिए जहां पर आपको केदारनाथ मंदिर से 500-600 मिटर दूरी पर आपको उतार देते हैं और वहां पर यहां टेवल एजेशी के जो एजेट होते हैं वो आपको पैदल यात्रा व्याइपी दरसंग कराने के लिए ले जाते हैं अगर आप पैदल यात्रा नहीं कर सकते हैं तो हेलिकाप्टर के पास आपको पालकी की वेश्था भी रहती हैं जिसे आप मामजी दावों पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो इस तरह से के दाननाथ के दर्सक्र करने के बाद आपको यहां के हेलिक काप्टर के द्वारा आपको कुष्टकासी नामच अस्थान पर ले जाते हैं जो की मंदिर से 24 किलोमेटर नीचे है और यही पर आपको यहां नाइट इस्टे भी कराते हैं मानता यह है कि जब महाभारत के यूद के बाद जब पांडों भाईयों के हत्या दोसे मुक्त होने के लिए संकर भावान को ढूंते हिमालिया पर पहुँचे तो पहली बार पांडों को जो संकर भावान दिखाई पड़े वो गुद्कासी में ही दिखाई पड़े जब भागवान संकर में पांडों को देखा तो मत्रिक अंदर भैसे के रूप में चुपने लगे जब भीम ने भाग कर उनकी पूष को पकल लिया तो जिस अस्थान पर भागवान संकर गुप्त होना शुरू हुए तो उस अस्थान को गुप्त कासी का नाम दिया गया जि की भैसे के पिछले हिस्से जैसा है और वाकी हिस्सा उनका अलक अलक अश्थान पर निकला उन श्थारों का नाम पंच के दार नाम दिया गया और सर के हिस्सा ने पाल निकला जहां पर पश्पत नात के नाम से पूझा दाता है ऐसी मानता है जिसे जीते जी ही मुक्ति चाह ये उसे कासी बिश्णात जाना चाहिए जब आप हेली काप्टर से केदानात मंदिर को जाते हैं तो आपको राष्टे में हरे हरे बहुत सारे पहाड नदिया वाज्या में देखने को मिलते हैं जो आपको श्वर्ग में जैसा होने का अनुवा देता है मंदिर के आजपाच छोटे गेस्ट हाउस हैं जिसमें बेसिक सुब्धाएं गरम पानी भोजन कंबल और फीटर की सुब्धा उपलब्द रहती हैं इसके बाद वह अगले दिन आपको ले जाएंगे त्रीपदी विश्वर्ण के दर्संग कराने के लिए तो हेली काट्रक द्वारा आपको बदीनाथ में उतरने के बाद यहां के एजएंट के द्वारा जो बेक्त होते हैं वह लोग आपको होटल तक ले जाएंगे एक गाड़ी से आपको व्याइपी दर्संग के लिए ले जाएंगे शतियों को माना करता था कि जो बदीनाथ धाम का जो मंदिर है वो साच्छात रूप में भगवान दुष्टू का अस्थल था यह मंदिर नर और नरा दोनों परवत के वीचू बीच में स्थित है भारत देश में एक ऐसा मात्र मंदिर है जहां पर छह मेहने तक नर लोग पूजा करते हैं और छे मेहना तक देवता लोग पूजा करते हैं एक और मानता है जब भरवान शंकर्ण ने अपने तरसूल से ब्रमाजी का एक सिस काड़ दिया था तो वो सर उनके तरसूल में फसा रह गया था पूरे ब्रमान में घूमने के बाद उस सिस को जहां पर मुक्ती मिली उसे ब करने के बाद ये लोग ले जाएंगे आपको माना गाउं जो कि भारत का पहला गाउं है वहां पर लोकल साइटीप देखने ला役एक अष्ठान है व्याश गुफा िरश गुफा गनेश गुफा यह वही अष्थान है जहां पर वेभ ब्याष जी में सीग्रे से लेखनकार महाभारत कराया था थोड़ी दूर आगे जाने के बाद हम सुरस्ति हदी वा सुरस्ति माताकादी मंदिर प्राकति की रूप दो रूप को हम दर्सन करेंगे वही पर भीम पूल भी दिखेगा भीम ने ये पूल पथर का तब बनाया था जब पांडो स्वर्ग रोडी रष्टे पर जा रहे थे वही भूल के बगल में आपको भीम के पैर के पध्चिन के भी दर्सन होंगे वैसे बद्रीनाद धाम में आपको घूमने लाइक काफी से असान है जो एक दिन में पूरे नहीं हो सकते हैं उस दिन बद्रीनाद धाम में लगजरी ह एरपॉन रेल्वे स्टेशन या किसी भी होटल पर जाना चाहते हैं तो डाइबर के द्वारा उस असान पर इनके द्वारा छोड़ा जाता है तो ये पांच रात च्छे दिन की क्यात्रा शुरू होती है एक लाग नबे हजार से दो लाग दस हजार तक जाती है तो बोकिंग करने के लिए इसका यो एडर्श है और उनवाई लंबर हमने डिप्रेशन बाक्स में दे दिया है अगर आपका गुरूप 12 या उससे अधिक लोगों का है तो आप अगरा अगले वीडियो में हरहर महार दे हो